Hello students, hello students. Today we will read about force and pressure. First of all we start at what is force. Force क्या होता है? देखिए, जब भी हम किसी भी ऑब्जेक्ट को पुश करते हैं या पुल करते हैं, यानी कि हम उसे धक्का मारते हैं, अपनी ओर खींचते हैं, तो इसमें हम एक FORCE अप्लाइड करते हैं उसके ऊपर। एक FORCE हमेशा किसी भी ऑब्जेक्ट की स्टेट है उसको चेंज कर सकता है। अब वो स्टेट चेंज कैसे कर सकता है? देखिए, जब भी कोई हमारा ऑब्जेक्ट है वो मोशन में है और ये और उसे हम FORCE लगा दें तो वो रुक जाता है। मोशन यानी अगर वो मूव कर रहा है एक जगह से दूसरी जगह पर वो, तो उसको अगर अपोजिट डायरेक्शन में हम FORCE लगाएंगे तो वो वहीं रुक जाएगा। और या फिर कोई ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट में है, रेस्ट मीन्स वो एक जगह पर रखा हुआ है, मूव नहीं कर रहा, तो उसके ऊपर अगर हमने FORCE लगाया तो वो मोशन करना स्टार्ट कर देता है। Now next देखिए, do magnet also exert a pull और पुश, यानी कि क्या मैग्नेट है वो भी पुल और पुश कर सकता है। देखिए, नॉर्मल लाइफ में जब हम छोटे बच्चे थे तब भी ऐसा करते थे, एक मैग्नेट लेकर कील को या लोहे के कोई भी ऑब्जेक्ट होता है उसको हम अपनी साइड खींच सकते हैं। तो मैग्नेट भी किस छोटे छोटे आयरन्स के जो पीसेज होते हैं उनको उनको पुश और पुल अपनी साइड कर सकता है, यानी कि मैग्नेट भी अपना एक PRESSURE लगाता है। नेक्स्ट देखिए, करेक्टरिस्टिक्स ऑफ फोर्सेस। FORCE के करेक्टर कौन कौन से होते हैं? तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे हम लोग, when two forces act in the same direction the net resultant force of an object is the same of this two forces. अब देखिए, हमारे पास फॉर सपोजिंग एक बॉक्स है, इसके ऊपर इस साइड से दो बॉयज़ हैं, वो यहाँ पर इसको पुश कर रहे हैं, तो इस जो बॉक्स है इस बॉक्स के ऊपर नेट PRESSURE या FORCE कितना लग रहा है इसके ऊपर, तो जो ए ने अपना PRESSURE लगाया था या ए ने जो अपना FORCE लगाया था और जो बी ने अपना FORCE लगाया था, तो इसके ऊपर जो नेट FORCE होगा वो ए प्लस बी इन दोनों का FORCE लगेगा। यानी कि एक ही अगर डायरेक्शन में लग रहा है तो जो हमारे FORCE हैं वो हमारे पास ऐड हो जाएंगे। नेक्स्ट इसमें देखिए, यहाँ देखिए इस तरह से अभी मैंने समझाया था, दो बॉयज़ हैं वो एक ही साइड इसको डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं इस बॉक्स को, यानी इन दोनों का जो FORCE है वो एक ही डायरेक्शन में इस साइड लग रहा है। तो इसके ऊपर जो बॉक्स है इसके ऊपर नेट FORCE कितना होगा, इन दोनों बॉयज़ का जो FORCE होगा उसको ऐड कर लेंगे तो हमारे पास इसका नेट FORCE निकल ही आएगा। लेकिन हम दूसरी कंडीशन में देखते हैं, यहाँ पर टू FORCE है जो कि अपोजिट डायरेक्शन में काम कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल इस बॉक्स के ऊपर ये जो दोनों बॉयज़ हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में इसके ऊपर FORCE लगा रहे हैं, तो जो इसके ऊपर FORCE लगेगा नेट FORCE बॉक्स के ऊपर, वो इन दोनों के FORCE का माइनस होगा। इसका जो FORCE लगेगा ए का FORCE और ये जो बी है इसका FORCE, इन दोनों को अगर हम सब्सट्रेट कर देंगे तो इसका नेट FORCE निकल आएगा हमारे पास। नेक्स्ट इसमें the force always had a direction. अब जो FORCE होता है हमेशा उसकी एक डायरेक्शन होती है, एक डायरेक्शन के अंदर लगाया जाता है। और and apply and the measure of strength of magnitude which is applied and the measure of strength of magnitude. अब इसमें नेक्स्ट हमारे पास the effect of a force may alter when the direction of the magnitude of the force is changed. Means हमारे पास इफेक्ट ऑफ द FORCE ये चेंज हो सकता है। कब चेंज हो सकता है? जब हम डायरेक्शन को चेंज कर दें तो इसका इफेक्ट भी हमारे पास चेंज हो जाएगा। इसमें नेक्स्ट है the effect of more than one force being applied on an object is calculated by evaluating the net force acting on the object. ये चीज़ मैंने अभी आपको बताई है, अगर एक ही डायरेक्शन में लग रहा है, हमें इवैल्यूएट करना है कि हमारा नेट FORCE कितना है और हमारा FORCE है वो एक ही डायरेक्शन में लग रहा है, तो हमारा ए और बी जो दोनों ऑब्जेक्ट जिन्होंने FORCE लगाया था उसका हम एडिशन कर लेंगे, और अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है इस तरह से FORCE, तो हम ए माइनस बी करके और उसका इवेल्यूट कर सकते हैं हम FORCE को। अब देखिए यहाँ पर FORCE का एक फॉर्मूला होता है, force can bring different effect to an object's option size and shape. For example F is equal to होता है एम क्रॉस ए, ये FORCE का फॉर्मूला होता है डेराइव करने के लिए। यहाँ पर एफ is equal to होता है force, M is equal to होता है mass of object and A is equal to होता है एक्सेलरेशन। अब देखिए FORCE तो हमने अप्लाइड किया है मास ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी कि हमारे ऑब्जेक्ट है उसका मास कितना है, ए एक्सेलरेशन मीन्स उसने कितना मूव किया है, उस चीज़ को हम एक्सेलरेशन से दिखाएंगे। नेक्स्ट देखिए इसकी एसआई यूनिट है FORCE की, वो न्यूटन है, न्यूटन से इसको डिनोट किया जाता है FORCE को। नाउ हमारे पास है force can change the state of motion of an object. State किस तरह से चेंज कर सकता है? स्टेट मीन्स अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहा है और उसके अपोजिट डायरेक्शन में हम लोग एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर हम FORCE लगाते हैं तो वो मूव करता हुआ ऑब्जेक्ट है वो स्टॉप हो जाता है। अब देखिए an object is said to be in motion if it moving by certain speed. अगर वो एक स्पीड में मूव कर रहा है तो उसे हम मोशन कहेंगे कि वो ऑब्जेक्ट है वो हमारा मोशन कर रहा है। If an object in rest, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, it means that it is not changing its position, वो अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रहा है, यानी कि उसकी स्पीड है वो जीरो स्पीड है। When the object start moving, जब कोई भी ऑब्जेक्ट है वो मूव करना स्टार्ट करता है, it means that its position is changed, किसके जो स्पीड है या उसकी जो पोजीशन है वो चेंज हो रही है। अब उस चेंज करने के लिए हमें कोई भी FORCE लगाना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल देखिए ये एक टॉय है जो कि रेस्ट की मोशन में था, फिर हम इसको फिंगर से पुश करते हैं, पुश करने का मतलब हमने इसको FORCE लगाया, FORCE लगाएंगे तो ये आगे की डायरेक्शन में इस तरह से मूव करेगा, यानी कि पहले रेस्ट में था, रेस्ट में था और उसके बाद जब इसके ऊपर FORCE लगाया गया तो ये मोशन स्टार्ट कर दी इसने, ठीक है, यानी कि इसकी पोजीशन चेंज हो गई। नेक्स्ट देखिए इसमें force can change the shape. हम यहाँ FORCE के करैक्टर्स पढ़ रहे हैं कि FORCE क्या क्या कर सकता है, हम कौन से काम FORCE से कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमने बोला कि कोई भी जो ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट में है तो हम उसको मोशन में ला सकते हैं, और मोशन करता हुआ जो ऑब्जेक्ट है उसको हम रेस्ट में ला सकते हैं FORCE के, के द्वारा। यहाँ हमारा नेक्स्ट चीज़ है इसमें force can change the shape of an object, यानी कि जो FORCE है वो ऑब्जेक्ट की शेप भी चेंज कर सकता है। देखिए कुछ चीज़ें होती है जिनकी हम शेप चेंज कर सकते हैं, सभी चीज़ों की FORCE के द्वारा जो शेप है वो चेंज नहीं की जा सकती। अगर वो चेंज भी हो जा सकती है तो वापस उसकी पहले वाली जो शेप है वो नहीं मिल पाती है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास कोई भी लकड़ी का बॉक्स है या लकड़ी है, अगर उसको हैमर से हम लोग FORCE लगाते हैं उसके ऊपर तो वो टूट जाती है और दोबारा वैसे नहीं बन पाती। लेकिन कुछ चीज़ें जैसे कि स्ट्रेच या रबड़ बैंड, अगर रबड़ बैंड के ऊपर स्ट्रेच लगाया जाता है तो वो अपने साइज़ में बड़ा हो जाता है, लेकिन अगर ये FORCE मैं यहाँ से हटा लूँ तो ये रबड़ बैंड है वापस अपनी कंडीशन में आ जाएगा, पहले जैसी शेप में आ जाएगा। सेकेंड चीज़ है इसके अंदर स्पंज है, उसको अगर FORCE लगाया गया उसके ऊपर तो अपनी शेप चेंज कर लेगा, स्प्रिंग अपनी चेंज कर लेगी, और ये इनकी FORCE लगाने से पहले और लगाने के बाद की जो कंडीशन है वो चेंज हो जाएगी, लेकिन FORCE हटाने के बाद वो वापस अपनी पहले वाली कंडीशन के अंदर आ जाती है। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इसके अंदर type of forces. Type of forces हमारे पास दो टाइप के मेन फोर्सेज होते हैं, पहला होता है कॉन्टैक्ट फोर्सेज, दूसरा होता है नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेज। देखिए इसमें नाम से ही पता चल रहा है कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट का मीन्स हमारे पास यहाँ दो सरफेस है, कोई भी आपस में कॉन्टैक्ट में होनी बहुत ज़रूरी होती है। जबकि नॉन कॉन्टैक्ट के अंदर होता है कि जो दो सरफेस होती है जिनके ऊपर FORCE लगाया जा रहा है या जो FORCE लगा रहा है किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर, उसका कॉन्टैक्ट में आना आपस में कोई ज़रूरी नहीं होता है। सबसे पहले देखिए कॉन्टैक्ट फोर्सेस, इसमें हमारे पास लिखा है दीज, ये देखिए इसको बड़ा कर लेते हैं पहले। These kind of forces are applied only when two or more object come in contact. देखिए कॉन्टैक्ट का मतलब एक तो हमारे पास FORCE लगाने वाला ऑब्जेक्ट होगा, दूसरा ऐसा ऑब्जेक्ट होगा जो कि FORCE जिसके ऊपर लगाया जा रहा है, या फिर दोनों ही ऐसे ऑब्जेक्ट होंगे जो एक दूसरे के ऊपर FORCE लगा रहे हैं, एक दूसरे को पुश या पुल कर रहे हैं, लेकिन उन दोनों का कॉन्टैक्ट में आना बहुत ज़रूरी होता है। For example muscular forces, frictional forces. अब देखिए इनके बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत बता देती हूँ क्योंकि आगे डिस्क्राइब हम इसको करेंगे। मस्क्यूलर, अच्छा मसल्स का मतलब क्या होता है, हमारी मांसपेशियाँ। तो ऐसा काम या ऐसा FORCE जो कि हम अपनी मसल्स के से करते हैं उसे कहते हैं MUSCULAR FORCES. जैसे कि मैं अपने हाथ से किसी बॉक्स को पुल या पुश करती हूँ तो मैंने अपनी मसल्स की हेल्प से उसके ऊपर FORCE लगाया है, वो MUSCULAR FORCE में आ गया। या फिर कोई एक बैल है जो कि गाड़ी को खींच रहा है या हल को खींच रहा है, तो वो भी अपनी मसल्स से उस काम को कर रहा है, तो इसको बोलेंगे muscular forces. Frictional forces, friction का मतलब होता है, देखिए हिंदी में घर्षण बोलते हैं इसको। घर्षण का मतलब अगर आप एक सरफेस फ्लोर के ऊपर कोई भारी हैवी लोहे का बक्सा सरकाते हो, कोई बड़ी सी अलमारी सरकाते हो, तो उसकी जो नीचे की सरफेस है वो आपस में टच करती है और एक रगड़ खाती है आपस में, या फिर उसके अंदर घर्षण होता है और घर्षण से उन दोनों की सरफेस के ऊपर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ता है। नॉर्मल लैंग्वेज में बोलूँ इसको तो हम देखते हैं किसी फर्श के ऊपर दरारें आ जाती है, जो लोहे का ऑब्जेक्ट हमारे पास था उसकी जो ऊपरी सरफेस है उसके ऊपर स्क्रैच पड़ जाते हैं, ये होता है फ्रिक्शनल फोर्सेज। सेकंड हम इसमें पढ़ेंगे non contact forces. Non contact forces ऐसे FORCE होते हैं जिसके अंदर की हमारे पास एक दूसरे के ऊपर जो ऑब्जेक्ट FORCE लगाते हैं वो एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं आते हैं। इसमें एग्जांपल होता है magnetic force, gravitational force, electrostatic force. देखिए MAGNETIC FORCE में क्या होगा, सबसे पहले जो मैग्नेट होता है वो लोहे की आयरन की चीज़ों को अपनी ओर खींचता है। तो खींचने से पहले, पुश और पुल से पहले उसके अंदर आपस में कांटेक्ट में नहीं होती। हम किसी भी लोहे के छोटे जो पीस है उसको दूर रख सकते हैं और मैग्नेट उसको अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता है। GRAVITATIONAL FORCE अर्थ के अंदर सबसे ज़्यादा मिलता है ग्रेविटी का FORCE, जो कि हर चीज़ को अपनी ओर खींचती है। हम कोई बॉल ऊपर फेंकते हैं हवा में तो वो वापस नीचे अर्थ पर ही आती है। ये GRAVITATIONAL FORCE होता है। ELECTROSTATIC FORCE ये आयंस के बीच में होता है, जब आयंस बनते हैं तो उनके बीच में ग्रेवि ELECTROSTATIC FORCE लगता है। तो ये थे हमारे पास दो फोर्सेस। हम सबसे पहले रीड करेंगे कॉन्टैक्ट फोर्सेस के बारे में। कॉन्टैक्ट FORCE में सबसे पहला हमारे पास FORCE है MUSCULAR FORCE. देखिए MUSCULAR FORCE के बारे में हमने बताया था, अगर हम मसल से काम करते हैं तो उसको बोलते हैं हम लोग मस्कुलर फोर्सेस। अब फॉर एग्जांपल इन्होंने कई एग्जांपल दिए हैं। फॉर एग्जांपल घूमने के लिए जब हम चलते हैं तो हमारी मांसपेशियाँ उसमें काम आती है। तो expansion and contraction of lungs, जब हमारे लंग्स हैं उनके अंदर हवा भरती है और जब हम सांस छोड़ते हैं तब उसमें MUSCULAR FORCE लगता है। Animal can also exert muscular forces. Animals भी है जो कि ये देखिए यहाँ पर नीचे एनिमल्स का दिखाया हुआ है। ये जो बैल है वो गाड़ी को खींच रहा है तो अपनी मसल से काम कर रहा है ये। अब सेकंड इसके अंदर देखते हैं फ्रिक्शनल फोर्सेस। फ्रिक्शनल मीन्स जब दो ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट के ऊपर एक ऑब्जेक्ट की सरफेस के ऊपर दूसरे ऑब्जेक्ट को मूव करवाया जाता है तो उसमें जो FORCE लगता है उसको FRICTION FORCE कहते हैं हम। एक नेक्स्ट हमारा चैप्टर है, उसके अंदर इस चैप्टर इस फ्रिक्शनल FORCE को कम्प्लीटली एक्सप्लेन किया हुआ है। ये हम थोड़ा सा देखते हैं इसके बारे में। The force of friction always act in opposite direction. देखिए हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में काम करेगा FORCE ऑफ फ्रिक्शन। अब यहाँ इस डायग्राम से हम बेटर वे में इसको समझ सकते हैं। कोई भी हमारा ऑब्जेक्ट है, देखिए पहला ऑब्जेक्ट हमारा ये है और दूसरा ऑब्जेक्ट हमारा ये है। इस ऑब्जेक्ट की सरफेस के ऊपर हम इस ऑब्जेक्ट को मूव करवा रहे हैं और मूवमेंट की डायरेक्शन ये है आगे की साइड, यानी कि हम यहाँ इस साइड FORCE लगाएंगे तो इसकी जो मूवमेंट है या मूवमेंट की जो डायरेक्शन होगी वो इस तरह से होगी। लेकिन जो FORCE ऑफ फ्रिक्शन है वो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन यानी कि इस डायरेक्शन में काम करेगा। तो नॉर्मली हम बोल सकते हैं कि जो FORCE ऑफ फ्रिक्शन होता है वो हमेशा जो मोशन की डायरेक्शन होती है उसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा, या फिर जो FORCE की डायरेक्शन होती है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में ये काम करता है। नेक्स्ट देखिए एयर रेजिस्टेंस। एयर रेजिस्टेंस का मतलब हो गया कि एयर है वो किसी चीज़ को रेजिस्ट कर रही है, यानी रोक रही है, उसको बोलते हैं रेजिस्टेंस। ठीक है, अब यहाँ नॉर्मली हम इस चीज़ को क्या समझेंगे, कोई भी जो ऑब्जेक्ट है जो एयर में मूव कर रहा है, फॉर एग्जांपल हमारे पास एयर एरोप्लेन है या बर्ड्स हैं जो एयर के अंदर मूव करते हैं, तो जो एयर है इनके ऊपर FORCE डालती है इनकी मोशन की डायरेक्शन के अपोजिट, उस चीज़ को बोलते हैं एयर रेजिस्टेंस। देखिए an object move on flies in the air और फ्लाई इन द एयर, जब वो एयर के अंदर फ्लाई करता है it is experienced a force called air resistance, इसे एयर रेजिस्टेंस बोलते हैं। एयर रेजिस्टेंस क्या करता है, उसकी स्पीड को कम करने की कोशिश करता है और एयर रेजिस्टेंस की वजह से भी फ्रिक्शनल होता है।
अब सेकंड हमारे पास है non contact forces. Non contact force में सबसे पहले हम पढ़ेंगे MAGNETIC FORCE, यानी कि ऐसा FORCE जो कि मैग्नेट एक्सर्ट करता है उसे कहते हैं हम लोग MAGNETIC FORCE. अब यहाँ देखिए we know that जो मैग्नेट के पोल्स होते हैं, जैसे कि हमारे पास ये मैग्नेट है, ठीक है, इसके अंदर एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है, ये दो मैग्नेट हो गए। सेम ऐसा ही मैग्नेट मैं यहाँ लेती हूँ दूसरा, यहाँ पर इसका नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। जब इन दोनों को हम एक दूसरे के पास में लाते हैं इस तरह से, देखिए जब सेम पोल्स होंगे तो ये सेम पोल्स एक दूसरे को रिपल्स करेंगे, यानी कि एक दूसरे को पुश करेंगे, ये एक दूसरे के पास में नहीं आएंगे। तो इस चीज़ को क्या बोलेंगे हम लोग कि जो ये एक दूसरे को मूव करवा रहे हैं बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में। अब सेम कंडीशन हम देखिए दूसरा मैग्नेट लेते हैं, यहाँ पर हमने इस तरह से एक और मैग्नेट लिया, मेरे पास ये नॉर्थ पोल है इसका और ये दूसरा साउथ पोल है। अब सेकंड देखिए हम इसमें लेंगे एक साउथ पोल और यहाँ नॉर्थ पोल। अब देखिए इनके पोल से बिल्कुल अपोजिट है, ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है मेरे पास। अब जब हम इनको एक दूसरे के करीब लाते हैं तो एक दूसरे से ये FORCE द्वारा चिपक जाते हैं। इस चीज़ को बोलते हैं कि ये अट्रैक्ट हो रहे हैं एक दूसरे से, क्योंकि इनके जो पोल्स थे वो बिल्कुल अपोजिट हैं। तो हम बोल सकते हैं कि अगर मैग्नेट होता है तो मैग्नेट के अंदर जो सेम पोल्स होते हैं वो एक दूसरे को रिपल करते हैं, जबकि अपोजिट जो पोल्स होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। और MAGNETIC FORCE दूसरी चीज़ है, कोई भी मैग्नेट है हमारे पास, ये मेरे पास मैग्नेट है और इसके पास अगर मैं लोहे की एक कील छोटी सी इसके पास लेकर आती हूँ तो ये मैग्नेट है इसको अपनी साइड खींचेगा इस तरह से और ये इसे जाकर यहाँ चिपक जाएगी। तो ये भी है कि MAGNETIC FORCE इस तरह से भी काम करता है। अब नेक्स्ट देखिए ELECTROSTATIC FORCE. मैंने कहा था ये ELECTROSTATIC FORCE होता है वो आयंस के थ्रू काम करता है। अब देखिए the force exerted by a charge particle is called electrostatic force. कोई भी चार्ज पार्टिकल होगा वो ELECTROSTATIC FORCE दिखाएगा। अब चार्ज पार्टिकल कैसे होता है? चार्ज पार्टिकल का मतलब होता है कोई भी हमारे पास पार्टिकल है, ये कोई भी हमारे पास रॉड है, ठीक है, किसी भी मेटल की, इसको अगर हम चार्ज कर दें, it means या फिर इसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर दें, उसके बाद इस इसके अंदर आयंस बनते हैं, या कोई भी सॉल्यूशन है उसके अंदर आयंस बन जाते हैं। ये आयंस पॉजिटिव और नेगेटिव की फॉर्म में होते हैं। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव जो आयंस होते हैं यही ELECTROSTATIC FORCE को दिखाते हैं। अब मैग्नेट की तरह जैसे हमने देखा था सेम पोल्स है एक दूसरे को रिपल करते हैं और जो अपोजिट FORCE होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। वैसे ही जो आयंस होते हैं ये हमेशा जो पॉजिटिव आयन होता है हमारे पास, ये पॉजिटिव आयन है, ये हमेशा पॉजिटिव आयन को रिपल करेगा, मीन्स ये एक दूसरे को एक दूसरे को अलग-अलग डायरेक्शन में पुश करेंगे एक तरह से, ये पास में नहीं आएंगे। जबकि अगर मैं अपोजिट आयंस लेती हूँ, एक पॉजिटिव और नेगेटिव, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करने का काम करेंगे इस तरह से, ठीक है। और सेम वही अगर मैं नेगेटिव और नेगेटिव लेती हूँ तब भी एक दूसरे को रिपल करने का काम करेंगे। ये था हमारा ELECTROSTATIC FORCE. नेक्स्ट देखिए gravitational force. Gravitational force means gravity. Gravity means earth है वो हर एक ऑब्जेक्ट के ऊपर एक FORCE लगाती है जो कि अर्थ की तरफ उसको खींचने का काम करती है।
फॉर एग्जांपल मैंने बताया था अगर हम इस बॉल को ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो ये आखिरकार में नीचे ही आकर गिरती है। इसे कहते हैं हम लोग GRAVITATIONAL FORCE, जो कि सरफेस द्वारा लगाया जाता है। वैसे नॉर्मली देखा जाए तो यूनिवर्स की हर एक जो वस्तु होती है, आ, सिर्फ अर्थ ही नहीं, हर एक वस्तु एक दूसरे को थोड़ा बहुत GRAVITATIONAL FORCE लगाकर अपनी तरफ खींचने का, अट्रैक्ट करने का काम करती है। जैसे कि हम देखते हैं कि सन है वो हमेशा GRAVITATIONAL FORCE लगाता है दूसरे प्लैनेट्स के ऊपर, इसी वजह से दूसरे प्लैनेट्स होते हैं वो उसके चारों तरफ सर्कुलेट करते रहते हैं। अब नेक्स्ट देखिए हमारे पास है PRESSURE. PRESSURE क्या होता है? FORCE के बारे में हमने सब कुछ पढ़ा, अब हम पढ़ते हैं PRESSURE के बारे में। देखिए PRESSURE क्या होता है? Force acting upon a unit area, उसे कहते हैं हम लोग PRESSURE. यूनिट एरिया का मतलब क्या हो गया? यूनिट एरिया एक छोटा सा एरिया, ये मेरे पास एक बॉक्स था, इसका यूनिट बहुत छोटा सा हिस्सा, उसे हम बोल सकते हैं यूनिट एरिया, उसके ऊपर लगने वाला जो FORCE होगा उसे हम बोलेंगे PRESSURE. ठीक है, अब देखिए इसमें the force and the pressure exerted by an object depend upon its surface area. इस चीज़ का मतलब क्या है? सरफेस एरिया जो PRESSURE होता है आ, किसी भी exerted by an object depend upon its surface area. Pressure हमेशा सरफेस एरिया के ऊपर डिपेंड करेगा। अब इसमें देखिए नेक्स्ट इसमें लिखा हुआ है if the surface is small, अगर सरफेस स्मॉल है the amount of pressure applied is large, तो जो हमारे जो PRESSURE हम लगाएंगे वो ज़्यादा लगेगा उसके ऊपर। लेकिन अगर हमारा सरफेस बड़ा होगा तो जो PRESSURE होता है वो कम होगा। देखिए बिल्कुल ऑपोजिट होते हैं एक दूसरे से, लेकिन जो ऑल ओवर PRESSURE की जो स्टोरी है वो इस एक लाइन के अंदर ही कंप्लीट होती है। हमने बोला जो सरफेस है, अगर हमारा सरफेस स्मॉल हुआ तो PRESSURE है वो ज़्यादा लगेगा, लेकिन अगर सरफेस है वो हमारा ज़्यादा हुआ, हाई हुआ, तो PRESSURE होगा वो बिल्कुल लो लगेगा। अब इसको किस तरह से समझ सकते हैं? इसको समझने से पहले आप एक लाइन देखिए, जो PRESSURE की यूनिट होती है उसको हम ऐसा यूनिट होती है वो पास्कल होती है, ठीक है, और जो FORCE की होती है वो ऊपर बताया था न्यूटन होती है। अब इसमें कुछ FORCE के फॉर्मूले बताए हुए हैं, लेकिन मैं आपको अभी इस चीज़ को समझा रही थी कि जो PRESSURE कम होता है, सॉरी जो सरफेस होता है अगर वो स्मॉल होगा। एक कील का एग्जांपल लीजिए, कील की स्ट्रक्चर हमारे पास कुछ ऐसी होती है, ठीक है, ये हो गया उसका आगे का हिस्सा और ये पीछे का हिस्सा बिल्कुल नुकीला होता है, इस तरह से कील की स्ट्रक्चर होती है। अब देखिए ये जो कील का जो पिछला हिस्सा होता है, ये वाला हिस्सा, इसको अगर हम एक वॉल के ऊपर लगाकर और यहाँ से हैमर से इसके ऊपर स्ट्रक करते हैं, एक FORCE लगाते हैं, तो ये कील आसानी से इस दीवार के अंदर चली जाती है। लेकिन वही चीज़ देखिए, अगर मेरे पास कील का ये हिस्सा था, आगे वाला मोटे वाला हिस्सा, यानी कि इसका क्या है, सरफ, इसका सरफेस ज़्यादा है, ठीक है, और इसका सरफेस, इस हिस्से का सरफेस कम है, तो इस ज़्यादा वाले सरफेस वाले हिस्से को अगर मैं दीवार के ऊपर रखकर और यहाँ से इसके ऊपर PRESSURE डालती हूँ तो ये अंदर नहीं जाएगा। समझे इस चीज़ का मतलब, मतलब क्या हुआ इसका, कील का जो पिछला वाला नुकीला वाला हिस्सा था मेरे पास, उसके अंदर क्या था, सरफेस कम था।
सरफेस कम के ऊपर क्या होगा, PRESSURE ज़्यादा लगेगा, यहाँ इसके ऊपर PRESSURE ज़्यादा लगेगा। लेकिन जो सरफेस अगर यहाँ अगर ज़्यादा कर दिया, ये ज़्यादा सरफेस वाला हिस्सा था, यहाँ जो PRESSURE है यहाँ PRESSURE कम लगेगा। तो इस ओवरलैप लाइन का मतलब ये था। नेक्स्ट देखिए हमारे पास इसमें है, ये आगे समझाया हुआ है किस तरह से है। नीडल, जो सुई होती है, सुई यहाँ सुई, नीडल का मतलब कील लिया गया है, जो कील होती है उसका जो एंड हिस्सा होता है पीछे का, उसका सरफेस एरिया कम होता है, इसीलिए वो दीवार के अंदर चली जाती है। जबकि सेकंड देखिए जो शोल्डर बैग, आपके स्कूल के जो बैग होते हैं उनका जो शोल्डर होता है जो आप कंधे के ऊपर टांगते हो, उसकी जो पट्टी होती है वो बहुत चौड़ी होती है, उसकी ब्रॉड स्ट्रिप होती है। किस लिए होती है? ताकि सरफेस उसका ज़्यादा हो जाए, और उसका सरफेस अगर ज़्यादा हो गया तो क्या इफेक्ट होगा, हमारे कंधे के ऊपर उसका PRESSURE बैग का कम लगेगा। इसलिए जो, जो स्लीव्स होती है बैग की, स्ट्रिप होती है, वो चौड़ी रखी जाती है, ठीक है। थर्ड देखिए, tools that are used for cutting and piercing, uh, always have sharp edge. अब शार्प एज किस लिए होते हैं? हम किसी चीज़ को कैंची, एग्जांपल आप कैंची सीजर का ले लीजिए, सीजर होती है उसके जो किनारे होते हैं काटने वाले वो बहुत शार्प होते हैं। किस लिए? जो शार्प एज होगा उसके ऊपर हम उसकी वजह से PRESSURE ज़्यादा लगेगा और कपड़ा पेपर आसानी से हम लोग काट सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट है, two tyre of a tractor are wider because, because it minimise. अब देखिए ट्रैक्टर के जो टायर होते हैं दो, वो चौड़े रखे जाते हैं। किस लिए रखे जाते हैं? The pressure exerted by the tractor, जो ट्रैक्टर का PRESSURE होता है ऑन the ground वो कम लगे। As a result it becomes easier to move the tractor on a muddy field. जो मड्डी यानी कीचड़ जैसा जगह होती है वहाँ पर भी ट्रैक्टर को आसानी से ले जा सके, क्योंकि जो चौड़े टायर होंगे तो जो ट्रैक्टर का जो PRESSURE है जो अर्थ पर लगेगा वो कम हो जाएगा उसकी वजह से। अब नेक्स्ट हमारे पास camel can walk easily on the sand. Why? Because जो कैमल के जो फिट होते हैं उनके नीचे है वो काफ़ी चौड़े होते हैं। चौड़े मीन्स अगर उनकी, अ, विड्थ ज़्यादा होगी तो उन जो कैमल का PRESSURE है सैंड के ऊपर वो कम लगेगा, उसके पाँव वो नीचे ज़मीन में नहीं धसेंगे। नेक्स्ट देखिए, the pressure exerted by liquid and gases. Liquid और गैसेस भी PRESSURE डालती है। अच्छा, सबसे पहले अगर हम लिक्विड की बात करें तो जो लिक्विड का PRESSURE होता है वो उसकी हाइट के ऊपर डिपेंड करता है। मीन्स उसकी जितनी ज़्यादा हाइट होगी उतनी ज़्यादा वो PRESSURE एक्सर्टेड करेगा। अब देखिए इसमें नेक्स्ट हमारे पास है गैसेस। अब गैसेस कैसे कंटेनर के ऊपर डालती है PRESSURE? तो देखिए जो गैस, ये कंटेनर है इसके अंदर गैस भरी हुई है, ये जो गैस के मॉलिक्यूल्स है ये हमेशा मोशन में रहते हैं इस तरह से, और ये वॉल की दीवारों से, कंटेनर की दीवारों से और आपस में हमेशा टकराते रहते हैं। जब ये एक दूसरे को कोलाइज करते हैं उसके द्वारा ही इसके ऊपर, कंटेनर के ऊपर PRESSURE लगाया जाता है। नेक्स्ट देखिए एटमॉस्फेरिक PRESSURE। एटमॉस्फेरिक PRESSURE क्या होता है? देखिए हमारे चारों तरफ एयर मिलती है, वो एयर हर एक ऑब्जेक्ट के ऊपर अपना PRESSURE डालती है, उसे कहते हैं हम लोग एटमॉस्फेरिक PRESSURE। देखिए इसमें, आ, a layer of gas is present around the earth surface. The air present in atmosphere exert a pressure on the earth, which is called atmospheric pressure. ठीक है, नेक्स्ट देखिए इसमें है हमारे पास ये चीज़ है।
हम पढ़ रहे थे The amount of atmospheric pressure upon us is quite large due to the large surface area of atmospheric, uh, around the earth, but we do not experience any of its effect. Uh, effect. क्या होता है, हम चारों तरफ हमारे एयर है, वो एयर हमारे ऊपर भी PRESSURE डालेगी, तो हमें वो महसूस क्यों नहीं होता, यानी कि हवा का जो वेट है उसका PRESSURE है हमें बिल्कुल महसूस नहीं होता। किस लिए महसूस नहीं होता? देखिए, this is so because that the pressure of the air inside our body, जो हमारी बॉडी, अब ये देखिए ये हमारी बॉडी है, ठीक है, तो हमारी बॉडी के अंदर भी एयर पाई जाती है, आपको पता है, ऑक्सीजन होती है हमारी बॉडी के अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है जिसको हम रेस्पिरेशन से बाहर निकाल देते हैं। लेकिन जो हमारी बॉडी के अंदर जो, अ, गैस पाई जाती है वो बाहर की जो गैस होती है, ये बाहर की गैस थी और ये हमारी अन-, बॉडी के अंदर की गैस है, तो इनका जो PRESSURE होता है, यानी कि अंदर का और बाहर का PRESSURE बिल्कुल इक्वल हो जाता है। PRESSURE इक्वल होने की वजह से वो PRESSURE हमें महसूस नहीं हो पाता। लेकिन देखिए एक चीज़ है, जब भी हम पहाड़ों पर जाते हैं, ऊंचाई पर चढ़ते हैं इस तरह से, तो ऊंचाई पर जाने के बाद हमें क्या होता है, नोज़ में ब्लीडिंग की प्रॉब्लम आ जाती है। किस लिए आता है ऐसा? देखिए, sometime at higher altitude where the altitude where the atmospheric pressure is low as compare to the earth surface low, nose bleeding occurs. Why nose bleeding occurs? देखिए जब भी हम ऊपर जाते हैं इस तरह से पहाड़ों के ऊपर, तो वहाँ क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर का जो PRESSURE था, यहाँ देखिए मेन फैक्ट क्या है, बाहर की एयर का PRESSURE और हमारे बॉडी के अंदर की एयर का PRESSURE इक्वल होना चाहिए, तब बैलेंस बना रहता है। लेकिन जब हम पहाड़ों पर चल, चले जाते हैं, आपको अच्छी तरह से पता है, पहाड़ों पर जितनी ऊंचाई पर हम जाएँगे जो गैस है वो कम होती जाएगी, कम होने का मतलब उसका PRESSURE भी कम होता जाएगा। पहाड़ों पर पहुँचने के बाद क्या होगा, फॉर एग्जांपल हमारी बॉडी है उसके अंदर का PRESSURE तो उतना ही लगेगा, लेकिन बाहर का जो PRESSURE था वो बहुत कम हो जाएगा। इस तरह से क्या होगा, PRESSURE में इम्बैलेंस हो जाएगा और हमारी नोज़ ब्लीडिंग का ये रीज़न बनता है।